आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे हैं और आप सभी लोगों ने इनका नाम सुना होगा। इनका नाम है गौतम अडानी। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई हुई है, उसमें इन्हें दुनिया का दूसरा सबसे अमीर व्यक्ति कहा गया है। पहले नंबर पर आप देखेंगे एलन मस्क है, जो टेस्ला से जुड़े हुए हैं। इनकी कुल संपत्ति अभी वर्तमान में 15,550 करोड़ यूएसए डॉलर में बताई गई है। रुपए नहीं है, डॉलर में बताई गई है। और आप देखिए कि इनकी काफ़ी अच्छी प्रधानमंत्री मोदी के साथ दोस्ती भी है, आप देखिएगा। और इसलिए कई लोग ऐसा भी आरोप लगा रहे हैं कि जब प्रधानमंत्री साहब का आशीर्वाद हो तो दुनिया का नंबर वन पर भी पहुंचा जा सकता है। फिलहाल आज हम लोग इनके बारे में जरूर बात करेंगे। और इनका परिवार है, देख लीजिए, ए आप लोग इन्हें देख भी रहे होंगे। और आपको एक बात और मालूम होनी चाहिए, प्रधानमंत्री मोदी साहब भी गुजरात से ही आते हैं और ये भी गुजरात से ही आते हैं। और गुजरात को अगर आप देखना चाहें तो गांधीनगर इसकी राजधानी है। और एक बात याद रखिएगा, इसे कब राज्य बनाया गया था? 1 मई 1960 में। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। कॉलेज ड्रॉप आउट हैं तो आप लोगों के लिए मोटिवेशनल स्टोरी भी इनकी हो सकती है, तो याद रखिए कॉलेज ड्रॉप आउट हैं ये। आप देखेंगे गौतम अडानी का जन्म 24 जून 1962 को अहमदाबाद गुजरात में एक मध्यम वर्गीय जैन परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम शांतिलाल और माता का नाम शांति अदानी। उनके सात भाई भाई बहन थे और सबसे बड़े भाई उनके मनसुखभाई अदानी। परिवार आजीविका की तलाश में उत्तरी गुजरात के थरद शहर से पलायन कर गया था और उनके पिता एक छोटे कपड़ा व्यापारी थे। और आप देखेंगे कि उन्होंने उन्होंने पत्नी उनकी जो प्रीति अडानी है, इन्हों से शादी की हुई है और जो एक डेंटिस्ट हैं और अदानी फाउंडेशन की ये नेतृत्व भी करती हैं, संभालती हैं उसे। इनके दो बेटे हैं, करण अडानी और एक हैं जीत अडानी। इनकी शिक्षा की बात करें तो इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा अहमदाबाद के से, सेठ सी एन विद्यालय से पूरी की हुई है और गुजरात विश्वविद्यालय में उन्होंने वाणिज्य में स्नातक की डिग्री के लिए प्रवेश लिया था, लेकिन दूसरे वर्ष के बाद वे बाहर हो गए थे।
इसके बाद वो अपने परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक करने के लिए मुंबई आते हैं और जब वो मुंबई पहुंचे तो उनकी जेब में कहा जाता है कि मात्र सौ रुपये थे। और अगर हम लोग इनके कैरियर की शुरुआत देखें तो 1980 में आर्थिक आर्थिक स्थिति ठीक ना होने के कारण गौतम अडानी का परिवार थराद जा बसा था। गौतम अडानी की इंग्लिश काफ़ी खराब थी, लेकिन उनके जो दोस्त थे मलय की इंग्लिश में पकड़ काफ़ी अच्छी थी और आगे चल के ये दोनों बिजनेस पार्टनर बढ़ते हैं और इसके बाद ही शुरू हुआ गौतम अडानी का फर्श से अर्श तक का सफ़र। और बिजनेस में रुचि रखने के कारण आप देखेंगे इन्होंने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़कर 1978 में मुंबई आ पहुंचते हैं, जहां उन्होंने महिंद्रा ब्रदर्स की मुंबई वाली शाखा में नौकरी की दूसरे के यहाँ। और हालांकि गौतम अडानी काफ़ी समझदार और मेहनती थे और इसलिए उन्होंने काम करते करते व्यापार के सारे नियम और बाजार के बदलते ट्रेंड के बारे में जानकारी अच्छे से लेनी शुरू कर दी। और व्यापार की अच्छी समझ होने के बाद उन्होंने वहां से नौकरी छोड़ दी और फिर आप देखेंगे आभूषणों के सबसे बड़े जवेरी बाजार में खुद का डायमंड ब्रोकरेज खोल दिया इन्होंने। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में अडानी ने साल 1981 में अपना सिक्का आजमाया, जहां वो कामयाब भी रहे। और ऐसा कहा जाता है कि इसमें उनके बड़े भाई मनसुखभाई अडानी ने अहमदाबाद में एक पीवीसी यूनिट खोली थी और उसको मैनेज करने के लिए इन्हें बुलाया गया था। तब से ही उन्होंने इसमें भी अपना पैर पक्का कर लिया। इनकी अगर कंपनियों की बात करें तो साल 1985 में उन्होंने छोटे स्तर पर पॉलीमियम का आयात शुरू किया था, जिसके बाद उन्होंने 1988 में अदानी एक्सपोर्ट की नींव भी रखी थी, जो आज पूरी दुनिया में अडानी इंटरप्राइजेज के नाम से प्रसिद्ध है। और ये भारत की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट कंपनी है जो एग्रीकल्चर और इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में काम करती है। उसके बाद साल 1991 में ग्लोबलाइजेशन का दौर आता है और गौतम अडानी के लिए एक सुनहरा अवसर आता है और जिसमें उन्होंने मेटल्स, टेक्सटाइल, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की शुरुआत की और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करनी शुरू की। और साल उन्नीस सौ चौरानवे में गुजरात सरकार ने मुंद्रा पोर्ट के मैनेजमेंट को प्राइवेट प्राइवेट कंपनियों के लिए खोला, तो इस अवसर को भी गौतम अडानी ने अपने लपक लपक लिया, यानी कि इन्होंने इसे ले लिया। साल उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने Adani ports and S E Z खोला खोली, जो आज के समय में देश की सबसे बड़ी प्राइवेट मल्टीपोर्ट ऑपरेटर कंपनी में से एक है।
और 210 मिलियन टन कार्गो संभालने वाले मुंद्रा पोर्ट का पूरा जिम्मा आज भी इन्हीं के पास है। और इसके बाद आप देखिए कि उन्होंने 1996 में अडानी पावर कंपनी की शुरुआत की थी और इसके साथ उन्होंने एक नई फील्ड में कदम भी रखा था, वो है एनर्जी सेक्टर। और जिसके बाद आज वो देश की सबसे बड़ा प्राइवेट थर्मल पावर प्लांट चला रहे हैं। और साल 2006 से 2012 में उन्होंने बिजली उत्पादन के क्षेत्र को देश के बाद अन्य देशों में फैलाया। और साल 2020 में गौतम अडानी ने सोलर एनर्जी और ग्रीन ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में एक नई शुरुआत की। और आप सभी जानते हैं कि सोलर एनर्जी हो, ग्रीन एनर्जी हो, आने वाला वक्त इसी का है। मई में सौर ऊर्जा निगम द्वारा आयोजित नीलामी में उन्होंने करीब 6 मिलियन यूएस डॉलर लगाए और इस प्रोजेक्ट को हासिल किया। और इसी के साथ उन्होंने ग्रीन एनर्जी के फील्ड में 8000 मेगावाट की फोटोवोल्टिक बिजली प्रोजेक्ट की शुरुआत की। साल 2021 में अडानी ने मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की चौहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी भी अपने नाम कर ली। इसके बाद वो मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ देश के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। और साल 2020 में मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ देश के सबसे अमीर बिजनेसमैन की पायदान पर पहुँच चुके हैं और एशिया में नंबर वन पर बने हुए हैं। ठीक है, ये कुछ सामाजिक कार्य भी करते हैं। अगर भारत में कई अरबपति हैं जो आप देखते हैं कि गौतम अडानी भी उन्हीं की तरह हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और जिसके कारण सामाजिक कार्यों में इनकी काफ़ी चर्चा भी बनी रहती है। और साल उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने अडानी फाउंडेशन खोला था, जिसके जरिए देश के कई हिस्सों में सामाजिक कार्य किए जाते हैं और इसके नेतृत्व प्रीति अडानी है, नेतृत्व कर रही हैं। कोरोना महामारी आई थी, उस दौरान आपने देखा होगा कि अडानी फाउंडेशन ने देश को सबसे बड़ा सहयोग दिया था, जिसके चलते उन्होंने पीएम केयर फंड में 100 करोड़ और गुजरात सरकार को 5 करोड़ और महाराष्ट्र राहत महाराष्ट्र सरकार को कोष में आप देखेंगे 1 करोड़ का फंड दिया था, ताकि लोगों की मदद की जा सके जो इस महामारी के कारण पूरी तरह से बेकार हो गए हैं। और कोरोना की दूसरी लहर में आप देखेंगे जब देश ऑक्सीजन की किल्लत से जूझ रहा था, तब AdaniGroup एक मसीहा बनकर आया था। उसने देश में लिक्विड ऑक्सीजन सरकार को दिलाकर इसके संकट से उबारा था। और इसके साथ ही AdaniGroup ने उन लोगों को भी काफ़ी सहायता दी है जिन इस महामारी में इलाज कराने के पैसे नहीं थे। और इनके फाउंडेशन के जरिए लोगों तक राशन और खाने की चीज़ें भी पहुंचाई गईं ताकि कोई भूखा न रहे। आपको मालूम है गौतम अडानी का अपहरण भी हो चुका था। ये उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे की बात है। गौतम अडानी को अगवा कर फिरौती के बदले में बंधक बना लिया गया था। बाद में बंधकों को पैसे देने के बाद इन्हें छोड़ दिया गया था।
और जो मुंबई अटैक हुआ था ना 2008 में, इसमें अडानी, गौतम अडानी भी इस हमले के दौरान फंस गए थे, क्योंकि उस समय वह ताज होटल में ठहरे हुए थे। बाद में उन्हें साकुशल बचा लिया गया था। अब देखिए इनसे विवाद भी जुड़े हुए हैं और स्वाभाविक सी बात है कि इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है, क्योंकि बहुत सारे लोग इन्हें पसंद भी करते होंगे, बहुत सारे लोग इन्हें नापसंद भी करते होंगे, इनकी आलोचना भी करते होंगे। गौतम अडानी पर 2014 की लोकसभा चुनाव के समय नरेंद्र मोदी का समर्थन करने का आरोप लगा था और उन पर पूरे भारत में रैलियों के लिए यात्रा करने के लिए अडानी समूह के चार्टर विमान प्रदान करके मोदी को विशेष लाभ प्रदान करने का आरोप भी लगाया गया था। सीएनबीसी के साथ एक इंटरव्यू में आरोप को साफ करते हुए श्री अडानी ने कहा कि भारत ने, भाजपा ने अपनी विमान सेवाओं का उपयोग करने के लिए कंपनियों के अपने समूह को बाजार मूल्य का भुगतान किया था। और बीजेपी की बात होती है तो 2014 में आप देखते हैं इनकी सरकार भी बनती है और बीजेपी भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई थी, ठीक है। और एक बात आप लोग क्लियर समझ लीजिएगा, हमारे यहाँ के जो बिजनेसमैन रहते हैं उनका संबंध देखिए नेताओं से रहता है और बड़ी बड़ी आप देखिए फंडिंग करते हैं नेताओं को। और आप देखिए कि अगर पार्टियों को, नेताओं को फंडिंग करेंगे तो उसके बदले में वो भी कुछ लेना चाहेंगे और उन्हें मिलता है, इसमें कोई दो दोहराए नहीं होना चाहिए। 1999 में जैसा कि आप सभी जानते हैं इनका अपहरण हुआ अंठानवे निन्यानवे में और 3 करोड़ की फिरौती के बाद छोड़ दिया गया। 2002 में दिल्ली पुलिस ने उन्हें एक प्रतिद्वंदी द्वारा जाली मामले में धोखाधड़ी के आरोप में हिरासत में लिया था। और 1990 के दशक के उत्तरार्ध में कथित चालान प्रक्रिया और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में उन पर जांच चल रही थी। उस, उन पर बदमाश व्यापारी केतन पारेख के साथ संभावित, संभावित मिलीभगत का भी आरोप लगाया गया था। तो ये है शॉर्ट बायोग्राफी किसकी? अडानी की, ठीक है, गौतम अडानी की। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी रख सकते हैं और किसी के बारे में जानना हो तो आप लोग उसका नाम बताइएगा, उस पर भी आप लोग बात कर लेंगे, उसकी भी कहानी देख लेंगे, ठीक है।